हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। आज है 14 अगस्त, शनिवार का दिन है और दोपहर दो बजे का ये टाइम है। मैं अपने सूट की कटिंग कर रही हूँ और काफ़ी दिनों से ये सूट अलमारी में रखा हुआ था तो इसमें बहुत सारी सिलवटें भी पड़ गई थी। तो पहले मैं इस पर प्रेस करके लाई हूँ और अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। सिर्फ सूट की आज मैं कटिंग करके रखूँगी, सिलाई का काम नहीं करूँगी, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि अगर एक सैंपल तैयार हो जाएगा तो शाम के टाइम पे नीटिंग की वीडियो तैयार हो जाएगी। और वैसे भी आज पौने एक बजे मैं और विशाल के पापा जी कोरोना का पहला टीका लगवा के आए हैं। अभी तक तो दोनों बिल्कुल ठीक हैं, शरीर में कोई हरकत नहीं है, लेकिन कहते हैं कि टीका लगवाने के बाद हल्का फुल्का बुखार हो सकता है। तो अगर शाम के टाइम पे बुखार हो गया तो फिर कोई भी काम नहीं हो पाएगा। और इस टाइम पे बिल्कुल स्वस्थ थी तो सोचा खाली बैठ के क्या करूँगी, सूट की कटिंग कर देती हूँ। और वैसे भी यहाँ मेरे जेठ के परिवार में भी सबने कोविड के दो दो टीके लगवा लिए हैं, मायके में भी सबको हो गए हैं। और यहाँ विशाल और विशाल की दादी जी, ये दोनों लगभग 21-22 दिन पहले कोविड का पहला टीका लगवा के आए थे, तो अब दूसरा लगने का इनका नंबर आ चुका है। आज जब हम जा रहे थे तो विशाल से भी बोला था कि बेटा चलो अपना कोविड का दूसरा टीका लगवा लो, तो बोलने लग गया कि मम्मी अभी मेरे दो पेपर हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे तो मैं बाद में लगवा लूँगा, क्योंकि पिछला टीका मैंने लगवाया था तो कई दिन तक मेरे हाथ में दर्द रहा था और हल्का फुल्का सा एक दिन बुखार भी हो गया था। तो थोड़ी सी भी अगर शरीर में हरकत होती है तो पेपर देने में फिर मुझे दिक्कत आएगी, इसलिए आप दोनों लगवा लो। और अनुज को भी आज टीका नहीं लगा है, आज उसका पहला टीका लगना था, क्योंकि उसकी आज 10 बजे से और ढाई बजे तक की क्लास थी, तो वो भी नहीं जा सका, क्योंकि वहाँ पर जो टीके लगते वो भी 10 से 2 बजे तक ही लगते हैं। तो फिर विशाल बोलने लगा कि मम्मी जी आप लगवा लो, दो चार दिन में मैं अपना दूसरा टीका लगवा के आऊँगा और अनुज को साथ में लेके चला जाऊँगा, तो इसका पहला लग जाएगा, नहीं तो मेरे पापा जी चले जाएंगे, वो लगवा के ले आएंगे बाद में। तो फिर आज हम दोनों ने कोविड का पहला टीका लगवा लिया है। अब तो बिल्कुल ठीक हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे मैंने ये सुना है कि मतलब आठ दस घंटे के बाद ही शरीर में थोड़ी बहुत हरकत होती है, इससे पहले पता भी नहीं चलता है। तो अभी सूट की कटिंग कर लेती हूँ और जैसा भी मतलब टीका लगवाया है, मेरा खुद का अनुभव होगा, वो मैं आप सबके साथ शेयर कर दूँगी। लेकिन आप सबसे ये रिक्वेस्ट भी है कि अगर आप सब में से किसी ने भी अभी तक कोविड का पहला टीका नहीं लगवाया है तो प्लीज़ ये टीका ज़रूर लगवाएँ, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और हमारी सरकार भी बार बार अपील करती है कि कोविड का टीका ज़रूर लगवाएँ, ये बहुत ज़रूरी है। और वैसे भी बोल रहे हैं कि अब तीसरी लहर शुरू हो चुकी है तो हमें अपना बचाव करना चाहिए। जब हमारी सरकार हमारा इतना साथ दे रही है तो हमें ज़रूर करना चाहिए। और ये देखिए, एक छोटी सी खुशी मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरे ताऊ का बेटा है, मेरा भाई, उसकी पोती हुई है। 12 अगस्त सुबह लगभग चार पौने चार बजे हमारी इस प्यारी सी परी का जन्म हुआ है। तो मैं बन गई हूँ दादी बुआ और हमारी प्यारी परी से मिलिए। हमारे घर में छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा मेहमान आया है और इसके आने से घर में सब बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा खुशी सबको हुई है कि हमारे घर में परी आई है। बहुत ही अच्छे से इसका स्वागत हुआ घर में। तो आप सब भी हमारी नन्ही परी को अपना प्यार भरा आशीर्वाद दे दीजिए ताकि ये अपने जीवन में हमेशा खुश रहे, जीवन की सारी खुशियाँ इसको मिले। और ये देखिए दुनिया में आकर कितनी खुश हो रही है, कैसे आंखें खोल के देख रही है। और सच में जब छोटा बच्चा घर में आता है ना तो घर में एक अलग ही खुशी की लहर आती है। हर किसी के चेहरे पर एक अलग मुस्कान होती है कि हाँ, हमारे घर में एक नन्हा सा मेहमान आया है। तो हमारी प्यारी परी से मिलिए और अपना प्यार भरा आशीर्वाद हमारी नन्ही लाडो को दे दीजिए। ये अभी शाम पाँच बजे का टाइम है। साढ़े चार बजे मैं प्रेस करने के लिए बैठ गई थी, तो पाँच जोड़ी कपड़े प्रेस हो चुके हैं और ये तीन कुर्ते पजामे विशाल के पापा जी के नए सिल कर आए हैं। तो फिर बीच में प्रेस को रोक के और मैं इन पे धागे बांधने लग गई, क्योंकि ये नए सिल कर आए हैं और कपड़ा भी लगभग मिलता जुलता होता है, तो फिर बाद में इनकी पहचान करना मुश्किल हो जाता है। अभी तो ये नए हैं तो इनकी पहचान आसानी से हो जाती है। तो मैं इन पे धागे बांध देती हूँ, जिस कलर का धागा कुर्ते पर बांधती हूँ उसी कलर से फिर पजामे पर बांध देती हूँ। तो बाद में जब धुलते हैं, प्रेस होती है, तो इनके जोड़े बनाने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो तीन कुर्ते पजामे सिलकर आए थे, दो का कपड़ा मिलता जुलता था और एक का बिल्कुल सबसे अलग था, तो उस पर धागा लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, दो पर मैंने लगा दी हैं। तो अभी पाँच छः जोड़ी कपड़े और हैं, इन पर प्रेस करूँगी। और प्रेस करते करते ही मेरा सिर एकदम से भारी होने लग गया था। शरीर में भी ऐसा होने लग गया था कि जैसे मुझे हरकत होगी, जैसे होता है ना कि बुखार हो जाएगा, ऐसा फील होने लग गया था।
तो फिर प्रेस करते करते मैंने सोचा कि चलो अब तो प्रेस का काम कंप्लीट कर देती हूँ और फिर मैं एक पैरासीटामोल ले लूँगी, आराम आ जाएगा। और वैसे भी जब विशाल ने और विशाल की दादी जी ने टीका लगवाया था तो इनको हल्का फुल्का सा बुखार हुआ था। एक एक पैरासीटामोल इन दोनों को दी थी तो ये ठीक हो गए थे। बाकी हाथ में विशाल बोलता रहा था कि मुझे पाँच छः दिन तक मम्मी इसका दर्द हल्का हल्का सा रहा है, बाद में ठीक हो गया था। तो मेरा जैसा भी अनुभव होगा मैं साथ के साथ आप सबके साथ शेयर कर दूँगी, लेकिन अभी तो लग रहा है कि हाँ मुझे बुखार हो जाएगा। इस वजह से अब मैं बैठ के बात नहीं कर पाऊँगी क्योंकि फिर रात का खाना भी बनाना है और लग रहा है कि हाँ बुखार होगा। तो इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जैसा भी होगा आप सबके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय।